आपका स्वागत है आपके अबितने चनल GBC ब्रेकिंग में एक बार फिट से दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं डार्लिंग प्रभास की फिल्म कल की मूवी के बॉक्स ओपिस कलेक्शन के बारे में इस फिल्म ने जो कि संडे के दिन बॉक्स ओपिस पर कितने करोड रुपया कारोबार किया और साती साथ यह फिल्म जो कि अपने आज के दिन बॉक्स ओपिस पर कितने करोड रुपया लिए तो दोस्तों अगर आप लोग हमारे और आपके चैनल जीबीसी प्रेकिंग पर बने रहें ताकि हमारे यसी लेटेस्ट बॉलीवुड वॉक्सपीस की मिलती रहे सब से पहले तो चलो दोस्तों सुरू करते हैं देखते रहें पूरा वीडियो तो जैसे कि पालू महीं आ जोड़दार ओपनरन वुए और हंति साथ कल की मूवी को बहुत अच्छा खासा डिश्पोंस मिला जोक्ष ओडियस कि तरफ से और कल की मूवी ने अच्छा खासा गहलीक्शन किया और ऋहीं कल की मोवी को दिन पर दिन जोके कलिकशन बहुती जोड़दार और भहुती शांदार तरीके से होते रहें बॉक्स उपिस पर आप लोगो बताई चले कि कल की मोई जो की एक विज्ञान कता एक्षन फिल्म है इस फिल्म में आप लोगो को जो की प्रभास बहुती धमाकेदार तरीके से कॉमेडी करते हुए भी नजर आ रहे हैं और वहीं दोस्तों आप लोगो बताई चले कि एक्षन करते हुए भी आप लोगो को दिखाई दिये हैं डालिंग प्रभास की फिल्म कल की मोई एक हट के और डिफरेंट मोई साबित हुई है और वहीं ओडियंस भी इस फिल्म को देखने के लिए बहुती ज़ा बहुती लंबे समय से एक्साइटेट थी और फाइनली वो एक्साइटमेंट जो की सिनेमा घरों में दिखी और इसी कारण जो की बॉक्स ओपिस पर कलेक्शन भी हुए कल की मोई को बहुती अच्छी तरीके से आप लोगो बताए चले की कामाल हसन इस फिल्म में जो की विलन किरदार दिभा रहे हैं और वहीं दोस्तों आमिता बच्चन सहाब जो की आप लोगो बताए चले की इस फिल्म में अशुत्थामा का रोल निभा रहे हैं और वहीं आमिता बच्चन और दानलिक प्रभास की जोड़दार फाइट देखने को मिली आमिता बच्चन और प्रभास की फाइट लोगों ने बहुत ही जड़ा इंजोई किया और साथी साथ बहुत ही अच्छा खासा रेस्पोंस मिला उस फाइट को देखने के बार और पबलिक रेवियो बहुत ही डिफरेट और बहुत ही जानदार मिला आप लोग बताई चले कि कल की मूवी को जो कि डारेट किया है नाग अश्विन नाग अश्विन की फिल्म कल की मूवी एक बहुत ही धमाकेदार फिल्म साबित हुई वही दोस्तों आप लोग बदाई चले कि इस movie के box office collection की बात करें तो आप लोग बदा दे कि इस movie का collection बहुत ही दमदार रहा है और इस movie के collection में जो कि drop देखने को मिले हैं लेकिन दूसरे दिन फिर से ये movie अच्छा खासा collection करती और सारे haters की बोलती बंद करती दोस्तों वही बात करें इस movie के पहले दिन के collection के बारे में तो दोस्तों इस movie ने पहले दिन का collection जो की बहुत ही धमाकेदार तरीके से 33 करोड तीन लाग रुपया किया वहीं दोस्तों दूसरे दिन भी इस film ने जो की 69 करोड तीन लाग रुपया कारोबार किया और वहीं जो की एक collection के मामले में जो की नया record जो की कायम किया आप लोग बदाए चले कि इस film ने जो की तीसरे दिन 66 करोड दो लाग रुपया कारोबार किया और वहीं चोथे दिन इस film ने 88 करोड दो लाग रुपया कारोबार किया और यह film बहुती डिफरेंट और बहुती धमाकेदार मोवी सावित हुई आप लोग बताए चले कि इस film का collection पांचवे दिन का थोड़ा सा ड्रोप देखने को मिला लेकिन इस film के collection ने जो की पांचवे दिन 34 करोड पंदरा रुपया किया साथवे दिन ड्रोप देखने को मिला इस film के collection कब होती जदा ड्रोप देखने को मिला साथवे दिन और छटवे दिन लेकिन हाला कि इस film ने जो की छटवे दिन 27 करोड पांच लाग रुपया कारोबार किया वहीं साथ वे दिन इस फिल्म ने 22 करोड 25 लाख रुपया कारोबार किया यानि कि इस फिल्म ने एक वीक में ही बहुत अच्छा खासा रिस्पोंस हासिल किया और इस फिल्म ने जो कि 414 करोड 85 लाख रुपया कारोबार किया वही दोस्तो इस film का 77 क्लेक्शन जो कि 14 करोड 45 लाव रुपे था और वही दोस्तो डॉप देखने को बड़ मिला था लेकिन 8 लगे दिन का क्लेक्शन इस film का अच्छा खासा हुआ और 16 करोड 25 लाव रुपे बاकर कारोबार किया और धमाके दार तरीके से कम से कमभी इस करोटर कारोबार कर रही है दोस्तों अगर आप लोगों ने जोकि डैलनिंग प्रोफास की फिल्म कल की मॉवी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राज जरूर दे और हमारों आपके चनल जी बीसी व्रेकिंग को सब्सक्राइब करें और वेल आइकन को जरु हिट करें धन्दबाद जै हिंद जै भारत